पापा क्या बोल करके गए थे इस बार?
कि जाएँ कमाने के लिए।
अच्छा। क्या बोले थे कुछ उम्मीद?
पढ़ाई लिखाई में पढ़ाई कराएँगे लिखाई कराएँगे घर उर बनाएँगे।
यहाँ से बृहस्पति के बाहर आया है शुक्र के गति घटना घट गई है सर।
एक वहाँ।
काम करता है होटल में इसी काम करता है। इसे वहाँ से गाड़ी नहीं दे रहा है थी वाला मौत हो गई है जो गाड़ी नहीं दे रहा है सरकार से। हाँ सर आप ही के पैसा दे रहे हैं तो चालीस हज़ार रुपये लगा है।
आपको पैसा देना है डेड बॉडी लाने के लिए।
हाँ तो हम हाँ वहाँ से मंगा रहे हैं पैसा लगा के।
दोस्तों, सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएँ और पाएँ वीडियो सबसे पहले।
नमस्कार, मैं हूँ राजीव रंजन और आप देख रहे हैं जनादेश न्यूज़। उड़ीसा के बालासोर में रेल दुर्घटना होने के बाद बिहार के कई गरीब परिवारों का अरमान भी समाप्त हो गया। इस वक्त हम नवादा ज़िले के रोह प्रखंड अंतर्गत मड़रा गाँव में मौजूद हैं, जिस गाँव के पप्पू मांझी की मौत उसी रेल दुर्घटना में हो गई है। पप्पू मांझी अपने परिवार के अरमान को पूरा करने के लिए चेन्नई काम करने के लिए जा रहे थे, लेकिन भगवान को ये मंजूर नहीं था कि वो अपने परिवार का बेहतर तरीके से भरण पोषण कर सकें, अपने परिवार की उम्मीदों में नई ऊर्जा ला सकें और बीच रास्ते में ही उनकी मौत हो गई। हमारे पीछे उसी पप्पू मांझी के घर को आप देख रहे हैं, किस तरह से उनका जो मिट्टी का घर है और इसी मिट्टी के घर को पक्का मकान बनाने की अरमान को लेकर पप्पू मांझी अपने गाँव की मिट्टी को छोड़कर हज़ार किलोमीटर दूर चेन्नई जाकर काम करने का प्रयास कर रहे थे, वहीं जाकर ये मजदूरी करते, लेकिन बीच रास्ते में ही उनकी मौत हो गई। ये आप देख सकते हैं, उन्हीं का परिवार है जो पूरी तरह से रो रहा है, विलख रहा है है ना। पूरी तरह से ये पूरा परिवार जो है मर्माहत है। उन्हें तीन तीन बच्चे हैं छोटे छोटे, जैसा कि आप देख सकते हैं पूरे परिवार में कोहराम मचा हुआ है है ना। ये उनकी पत्नी है है ना। ये छोटा बच्चा है, काफी रो रहा है, बिलख रहा है। इनके आँसू और इनकी संवेदना को हर कोई तो व्यक्त कर सकता है, लेकिन इनके दुख को कोई नहीं समझ सकता है। इसी बच्चे के अरमान को पूरा करने के लिए इनके पिता चेन्नई जा रहे थे, लेकिन कुदरत को ये मंजूर नहीं था। आज तक जितनी भी दुर्घटनाएँ हुई है, जितनी भी त्रासदी आई है, उसमें किसी भी नेता या नेता के बच्चे या अधिकारी या अधिकारी के बच्चे को मरते हुए आपने नहीं देखा होगा। ज्यादातर या तो मजदूर मरते हैं या फिर गरीब परिवार मरता है।
ये उसी पप्पू मांझी की पत्नी है। उनके आँसू को मैं केवल पोंछ सकता हूँ और इन्हें सांत्वना दे सकता हूँ, इन्हें ढाढ़स दे सकता हूँ। चुप रहिए, हिम्मत से काम लीजिए, है ना। पप्पू मांझी आप ही के पति थे।
हाँ सर हमारी पति प्रमीला देवी।
आप, आपका क्या नाम है? प्रमीला देवी।
हाँ।
कब से वो चेन्नई में रहते थे?
चेन्नई में पाँच छः साल से काम कर रहा है सर।
पाँच छः साल से काम।
हाँ।
यहाँ से कब गए थे?
यहाँ से बृहस्पति के बाहर आया है शुक्र के गति घटना घट गई है सर।
एक तारीख को गए थे, है ना?
हाँ सर।
क्या काम करते थे वहाँ?
काम करता है होटल में इसी काम करता है। हाँ मजदूरी का काम करता है।
मजदूरी का काम, है ना? कि, कितना कमा लेते थे?
सर कमाता कितना दस पंद्रह हज़ार रुपये इसी देता है सर।
दस पंद्रह हजार रुपया कमाते थे। इस बार क्या बोल करके गए थे पप्पू आपको?
इस बार बोल के गया कि जाएँगे तो घर उर बनाएँगे बाल बच्चा के सेवा करेंगे खिलाई पिलाई करेंगी।
यही आपका घर है, मिट्टी का घर।
हाँ हाँ यही सर मट्टी के घर है हमारा।
अच्छा, सरकार से योजना का लाभ नहीं मिला?
कुछ नहीं सर कुछ नहीं सरकार से दिए कुछ नहीं सर।
कॉलोनी वोलनी नहीं मिला था? क्यों नहीं मिला?
अब पता नहीं क्यों नहीं दे रहा है को।
पप्पू कितने भाई थे?
पप्पू चार भाई है सर।
पप्पू चार भाई थे।
हाँ।
ये कितने नंबर पर थे?
सर
यानी कौन भाई थे ये? बड़े थे, मंझले थे?
ये मा मांझी हाँ।
ये दूसरा नंबर पर थे, है ना? तो आप पप्पू की पत्नी हुई। कितने बच्चे हैं आपके?
हाँ पप्पू के हैं। तीन बच्चा है हाँ दो लड़का एक लड़की।
तीन बच्चा है। अच्छा, आ, प्रवीला जी, आपको कैसे सूचना मिला कि भाई हमारे पति अब इस दुनिया में नहीं रहे? कैसे पता लगा?
सर उसी साथ आदमी गया है तो वही फ़ोन करे वहाँ से कि पप्पू जी नहीं है दुनिया में।
अच्छा, रेल दुर्घटना हो गया है, है ना?
हाँ हाँ।
तो सब आ रहा है ना यहाँ डेड बॉडी?
हाँ सर अभी तो हाँ यार अब बोल रहा है यार अथी से वहाँ से गाड़ी नहीं दे रहा है अथी वाला मौत हो गई है जो गाड़ी नहीं दे रहा है सरकार से। पैसा यहाँ से चालीस हज़ार रुपया लग रहा है। वहाँ से हाँ हाँ सर आप ही के पैसा दे रहे हैं तो चालीस हज़ार रुपये लगा है।
आपको पैसा देना है? आपको पैसा देना है डेड बॉडी लाने के लिए?
हाँ वहाँ हाँ वहाँ से मंगा रहे हैं पैसा लगा के। और कोई नहीं वहाँ मदद कर रहा है कि पैसा के लिए।
तो पैसा आप किसको दिए हैं? ये पप्पू मांझी की पत्नी है। जरा सोच लीजिए, इनके पति की मौत हो गई है और मौत होने के बाद उनकी पत्नी को चालीस हजार रुपया देना है उस डेड बॉडी को लाने के लिए। हाय रे सरकार और सरकार का सिस्टम, इस पे रोना आता है कि जो बिहार का मजदूर एक हजार किलोमीटर की दूरी तय करके मजदूरी करने जा रहा था, बीच रास्ते में उसकी मौत हो जाती है, दुर्भाग्यपूर्ण मौत हुई और उसके डेड बॉडी को लाने में पैसे लगेंगे। इस पूरे परिवार के अरमान को पूरा करने के लिए पप्पू चेन्नई जा रहे थे। ये सबसे छोटा बेटा है पप्पू का, सबसे छोटा है ना?
हाँ छोटा बेटा है सर।
कितने बच्चे हैं आपको?
तीन बच्चा है हाँ।
तीन बच्चे हैं, है ना? बेटी कितनी है?
बेटी एक हाँ एक बेटी दो लड़का।
एक बेटी है और सबसे बड़ा बेटा है, है ना?
हाँ बेटा है।
तो ये जो बेटा है उससे हम बातचीत करेंगे। क्या नाम हुआ तुम्हारा बेटा?
शेखर कुमार।
शेखर।
हाँ।
पापा का क्या नाम था?
पप्पू मांझी।
पढ़ाई करते हो?
हाँ।
किस क्लास में पढ़ते हो?
सेवन।
सेवन में पढ़ते हो। पापा क्या बोल करके गए थे इस बार?
कि जाएँ कमाने के लिए।
अच्छा, क्या बोले थे कुछ उम्मीद?
पढ़ाई लिखाई में पढ़ाई कराएँगे लिखाई आएँगे घर बनाएँगे।
यानी काफ़ी बेहतर अरमान था, है ना? अरमान को पूरा नहीं कर पाए, है ना?
नहीं।
ये शेखर है, ये सबसे बड़ा बेटा है है ना, पप्पू मांझी का। और इनका कहना है कि भाई हम अपने अरमान को पूरा नहीं कर सके, क्योंकि इनके पिता इन्हीं के अरमान को पूरा करने के लिए बिहार से एक हज़ार किलोमीटर की दूरी पर जाकर मजदूरी करते थे, जबकि बिहार में प्रत्येक साल लाखों मनरेगा के मजदूर कागजात पर काम करते हैं। बावजूद आप सोच लीजिए कि किस तरह से इस गरीब परिवार का भरण पोषण होगा। ये पप्पू मांझी की बेटी हैं जो रो रही है, बिलख रही है। अब न जाने इस बेटी का किस तरह से परवरिश होगा, क्योंकि इसका परवरिश करने वाला ही इस दुनिया को छोड़ दिया। क्या नाम हुआ तुम्हारा बेटी?
सोनम कुमारी।
सोनम। पप्पू पापा थे ना, रो मत, है ना। तुम्हारी आंसू को ही मैं पूछ सकता हूँ और कुछ नहीं कर सकता हूँ। सरकार और सरकार का सिस्टम जो है ना, वो बहुत बर्बाद है बिहार का, है ना। क्या बोल के पापा गए थे इस बार?
पापा पढ़ाने लिखाने घर बनाने गए थे।
घर बनाने के लिए गए थे, है ना। तो ये उनके बच्चे हैं, उनके परिवार हैं, ये सबसे छोटा बेटा है, है ना। काफ़ी रो रहा है, बिलख रहा है, है ना। इसे भी पिताजी के जाने का दुख है। ये पप्पू मांझी के पापा हैं। क्या नाम हुआ आपका चचा?
हमारा बद्री मांझी चारों।
कितने बेटे थे आपको? चार बेटे हैं। पप्पू कौन बेटा था?
मंझला बेटा।
मंझला बेटा था। इस बार जिस दिन जा रहे थे आपसे मुलाकात किए थे ना, क्या बोले थे?
हाँ मुलाकात करके। उसको हम यही कहें कि बेटा बृहस्पति के नहीं जाओ।
अच्छा,
जाना है तो कल जाना है। नहीं पिताजी जीवे करेंगे। अच्छा जाओ। बेटा की बात हम कैसे टारे? जमान बेटा बाल बच्चा हम कैसे टारे?
आप मना किए थे कि बृहस्पति को ना जा, है ना।
हम्म, हाँ।
तो ये मिट्टी का घर उन्हीं का है ना?
हाँ मिट्टी घर हमरे समझो चाहे आपके अब आपके घर है जो पापा घर है तो आप ही के नहीं घर भेगा पिताजी के तो घर भेगा हमने।
और कुछ डेवलपमेंट की बात करके भी गए थे कि पापा इस बार जाएंगे तो आएंगे तो ये करेंगे वो करेंगे,
हाँ वो तो बोल के जीवे कर कि हम अबरी आवेंगे तो इतना बीस हज़ार ईटा गिरावेंगे।
बीस हज़ार ईटा गिराएंगे, यानी मिट्टी के घर को वो ईंट का घर बनाते हैं ना, लेकिन अरमान पूरा नहीं हो सका, है ना।
हाँ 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 इतना नहीं।
तो ये पप्पू मांझी के पिताजी हैं, पूरा परिवार जो है वो रो रहा है, बिलख रहा है। इधर गांव के लोग भी हैं, आप देख लीजिए, पूरे गांव के लोगों के आंखों में आंसू है, केवल आंसुओं का सैलाब है, बस केवल ये आंसू बहा सकते हैं इस दुख की घड़ी में, क्योंकि हर लोग अपनी मिट्टी को छोड़ना नहीं चाहते हैं, लेकिन सरकार और सरकार की सिस्टम ने बिहार के लोगों को इतना मजबूर कर दिया कि वो अपनी मिट्टी, अपने देश, अपने गांव को छोड़कर, अपने शहर को छोड़कर, शहर से हजारों किलोमीटर दूर जाकर अपना परवरिश करते हैं। लेकिन अब सवाल यह उठता है कि आखिर पप्पू मांझी जो अपने परिवार के अरमान को पूरा करने के लिए जा रहे थे, आखिर उस अरमान का क्या होगा? उस अरमान को कौन पूरा करेगा? सरकार पूरा करेगी या फिर सरकार का सिस्टम? घटना का 24 घंटा हो गया है, लेकिन अभी भी इस गांव में कोई मिलने तक नहीं आया है। है ना? हम बातचीत कर लेते हैं, कोई आए हैं?
नहीं सर, कोई नहीं आया सर।
हाँ?
खा नहीं, खाली मुखिया जी आए हैं।
कोई सांत्वना देने भी आया है? खाली मुखिया जी ना, विधायक, बीडीओ, सीओ, विधायक जी वोट मांगने आता है ना?
हाँ, कोई भी नहीं आया, कोई कुछ नहीं आया सर। हाँ, वो तो अबे करते हैं सर, वो आता है।
हम्म? बेशरम नेताओं के लिए ये तस्वीर है जो पप्पू मांझी अपने गांव मड़रा को छोड़कर चेन्नई काम करने के लिए जा रहे थे, लेकिन बालासोर में रेल दुर्घटनाग्रस्त हुई, जिसके बाद पप्पू मांझी की मौत हो गई। और इस घटना के छह लोग अभी भी, इस गांव के छह लोग अभी भी जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। उन छह परिजनों से भी हम बातचीत कराएंगे कि आखिर उन पर क्या गुजर रहा है और इस गांव के लोग क्या सोच रहे हैं।
दोस्तों, सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले।